जय श्री राधे। Bhagvati Ganga परिवार में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम सभी श्लोकों को बोलने का अभ्यास करेंगे। हमने आपको जो भी नोट्स में श्लोक लिखाए हैं उनको क्रम से बोलने का अभ्यास कराएंगे। सबसे पहले हमने आपको जो भागवत जी के महात्म्य में प्रथम श्लोक आपको जो अध्ययन कराया है उसको बोलने का हम लोग अभ्यास करेंगे। देखिए कैसे बोलना है, सीखिए। जैसे जैसे मैं बोलूँगा इसी प्रकार से आप भी बोलने का अभ्यास करेंगे इस वीडियो को देखकर, सुनकर, और उसके बाद में मुझे एक अपना वीडियो रिकॉर्ड करके भेजेंगे ताकि मैं जान पाऊँ आप कैसे बोल रहे हैं, क्या त्रुटि हो रही है। सत आधा चाय है, फिर पूरा चा और मात्रा है, ठीक है ना, छोटी की। तो सा के बाद पहले आधा चा आएगा, सत, फिर पूरे चा का उच्चारण करना है, जो चा के ऊपर मात्रा भी है छोटी, उसको बोलना है। पहले सा और आधा चा बोलिए, सत, फिर चिदा, पहले सत फिर चिदा, इसके बाद में नंद, फिर रूपाय। अगर किसी पर बड़े आ का डंडा है तो उच्चारण पूरा होगा, और अगर कोई मात्रा डंडा नहीं है तो उसके उच्चारण में कम समय लगेगा। जिसमें कोई मात्रा या डंडा है उसके उच्चारण में अधिक समय लगेगा। तो कैसे बोलेंगे? सच्चिदानंद रूपाय, सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत। देखो आधे सा के बाद वा और ओ की मात्रा है, तो कैसे बोलेंगे? विश्वोत, आधा ता भी आ जाएगा, विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे। पत यानी कि दो ता हैं आधे आधे यहाँ पे, पत और फिर त्यादि, तो कैसे बोलेंगे? विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे, क्योंकि यहाँ पर आधे दो ता है, एक ये डंडे डंडा सा बना है और इसके नीचे गोल घुमा है, तो ये दो ता हो गए आधे आधे। तो कैसे बोलेंगे? विश्वोत, ये वाला ता वा के बाद उच्चारण में ले लेंगे, विश्वोत, फिर पत्यादि, पत्यादि, पा के बाद पहले एक ही डंडे वाले ता का उच्चारण, फिर इसके बाद त्यादि, है ना, पत्यादि हेतवे, विश्वोत्पत्यादि हेतवे। पूरा बोलें, कैसे बोलेंगे? पुनः पूरी लाइन को बोलने का अभ्यास करें। सच्चिदानंद रूपाय, सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे।
फिर यहां तक बोलना है। मैंने वैसे नीचे अंडरलाइन भी कर दी है कहां कहां तक उच्चारण करना है। तापत्रय तापत्रय विनाशाय विनाशाय श्री कृष्णाय। बहुत से लोग कृष्णाय कर देते हैं ना, अड़ा है तो अड़ा का ही उच्चारण करना है। कैसे? श्री कृष्णाय वयम नुमः। क्या है? नुमः। बहुत अच्छे से देख लें, बहुत ऐसा नहीं कि आप नमः बोल दें, छोटू की मात्रा है ना पे तो नुमः। तापत्रय विनाशाय श्री कृष्णाय वयम नुमः। पूरा श्लोक बोल लें। सच्चिदानंद रूपाय विश्वोत्पत्त्यादि हेतवे तापत्रय विनाशाय तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमः। सच्चिदानंदरूपाय विश्वोत्पत्त्यादिहेतवे तापत्रय विनाशाय श्रीकृष्णाय वयं नुमः। इसको आज बोलने का अभ्यास करें। एक या दो श्लोक एक दिन में पढ़ेंगे तो उसका अभ्यास करने पर एक दिन में आपको एक या दो श्लोक अच्छे से याद भी हो जाएंगे और आपका अच्छे से अभ्यास हो जाएगा। उसके बाद आप वीडियो रिकॉर्ड करके फिर भेजिएगा, तो इसी क्रम से आपके श्लोक साथ ही साथ में आपको याद भी होते जाएंगे और तैयार भी होते जाएंगे। इसी क्रम से क्लास चलेगी। तो आप लोग पहले अभ्यास करें बोलने का, और जब आप बोलना सीख जाएं तो अपना वीडियो रिकॉर्ड करके भेजिएगा, ठीक है ना। तो फिर आपको उसका फीडबैक दिया जाएगा।